प्यारे बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से Class 10th के बच्चों के लिए विज्ञान का एक महत्वपूर्ण सेशन लेकर के आ चुका हूं और इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को 20 बहुविकल्पी प्रश्न बताने वाला हूं, जो कि अक्टूबर महीने के अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर के साइंस के ये पेपर में पूछा गया है, ठीक ना। तो जितने भी इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उन सभी प्रश्नों को इस वीडियो के माध्यम से तैयार करवा दूंगा। और अब की बार आप सभी प्यारे बच्चों को सभी को पता होगा कि अब की बार 20 बहुविकल्पीय क्वेश्चन आ रहे हैं और इन सभी प्रश्नों को आप सभी को ओ एम आर सीट पर हल करना है, ठीक ना। तो किस तरीके से ओ एम आर भी फिलअप करना है वो भी मैं आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। साथ में इन सभी बीस बहुविकल्पी प्रश्नों को बताऊंगा, जिन्हें अगर आप तैयार कर लेते हो, अंत तक देख लेते हो, समझ लेते हो, तो बोर्ड के पेपर के लिए अति इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन होने वाले हैं। तो सारे के सारे क्वेश्चन को आप सभी को अभी तैयार कर लेना है, क्योंकि ये बोर्ड के पेपर के लिए अति इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है, ठीक ना। तो सारे के सारे खंड को, सारे के सारे सेक्शन को, सारे के सारे प्रश्नों को आप सभी को तैयार कर लेना है। और अब की बार बोर्ड के पेपर में 90% फोड़ना चाहते हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। आइए समझते हैं सबसे जो पहला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है यहाँ पे खंड ख को, खंड क वाले को देखो, एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी क्या होगी जबकि इसकी वक्रता त्रिज्या बत्तीस सेंटीमीटर दे रखा है। तो देखो, सबसे पहले मैं आप सभी को बता दिया हूँ कि जो भी किसी भी दर्पण के लिए, चाहे वो दर्पण उत्तल दर्पण हो चाहे वो दर्पण अवतल दर्पण हो, तो अवतल दर्पण की फोकस दूरी या उत्तल दर्पण की फोकस दूरी, यानी कहने का सेंस क्या है कि फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में जो रिलेशन होता है वो होता है F is equal to R by two. तो यहाँ पे रेडियस यानी कि वक्रता त्रिज्या का मान दिया है बत्तीस, तो बत्तीस बटा का दो कर दोगे तो क्या यहाँ पे फोकस दूरी का मान कितना निकल के आ जाएगा, सोलह सेंटीमीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे ब वाला सत्य हो जाएगा, यहाँ पे सोलह सेंटीमीटर निकल के आ जाएगा, ठीक ना। अब चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, एक स्वस्थ आंख के लिए दूर बिंदु कितना होता है। देखो प्यारे बच्चों, एक बार समझो कि जब दूर बिंदु पूछेगा, एकदम दूर बिंदु, तब आपका होगा अनंत पे। कहाँ पे होगा? अनंत पे। स्वस्थ आंख के लिए जो दूर बिंदु होता है वो अनंत पे होता है। यानी कहने का सेंस क्या है कि दूर पे ऐसी वस्तु रखी जो इंसान स्पष्ट दृष्टि से देख सकता है, उसे हम दूर बिंदु बोलते हैं, ठीक ना। तो दूर बिंदु तो होता है अनंत पे, लेकिन जब भी प्यारे बच्चों आपसे अगर पूछ ले कि स्वस्थ आंख के लिए निकट बिंदु कितना होता है, तो आप सभी को 25 सेंटीमीटर पे क्लिक करना है। 25 सेंटीमीटर पे आप सभी को ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक ना। याद रखना, दूर बिंदु बोलेगा तो अनंत पे क्लिक करना और निकट बिंदु बोल देगा तो 25 सेंटीमीटर याद रखना, ठीक ना। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया है कि अंतरिक्ष यात्रियों को आकाश दिखाई देता है। देखो प्यारे बच्चों, जो अंतरिक्ष यात्री होते हैं, जो अंतरिक्ष की यात्रा करते हैं, ठीक ना, वो जब जाते हैं आकाश में तो उनको आकाश कैसा दिखाई देता है। तो देखो अभी तो हम यहाँ पे अपने वायुमंडल के प्रभाव के वजह से हम जब पृथ्वी पर से आकाश देखते हैं तो हमें तो नीला दिखाई देता है। तो प्यारे बच्चों, आप सभी को नीला यहाँ से क्लिक नहीं करना है, नीला पे टिक नहीं करना है। जब हम अब पृथ्वी से देखोगे तो आकाश का रंग नीला दिखाई देगा, लेकिन अगर किसी भी अंतरिक्ष से या किसी भी अदर ग्रह से जा करके देखोगे या उपग्रह से जा करके देखोगे तो वहाँ पे आकाश का जो रंग होगा काला दिखाई देगा। कैसा? काला दिखाई देगा। इसलिए ऑप्शन नंबर अ वाला यहाँ पे अभी सत्य होगा। तो इसलिए हम ये बोलते हैं कि अंतरिक्ष यात्रियों का जो आकाश होता है वो काला कलर का यानी कि ब्लैक कलर का दिखाई देता है। किस कलर का? ब्लैक कलर का, ठीक है ना, याद रखना। चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया है, एक लघु परिपथ में धारा का मान कितना होता है। धारा का मान बताइए कि जब परिपथ छोटा होगा तब इलेक्ट्रिक करंट का जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी। तो इलेक्ट्रिक करंट की वैल्यू यहाँ पे मैक्सिमम होती है। क्या होती है? मैक्सिमम। जब अगर लघु पथन होगा यानी कि परिपथ का मान जब छोटा होगा, लघु पथन होगा, तो लघु पथन की कंडीशन में जो इलेक्ट्रिक करंट की जो मान होती है वो होती है अधिकतम, मैक्सिमम होती है। तो इस वाले क्वेश्चन को आप सभी को याद रखना है, तैयार करना है, ठीक ना। तो जितना क्वेश्चन बताते चल रहा हूँ सारे के सारे क्वेश्चन को अभी स्क्रीनशॉट ले लो या नोट्स बना लो या अभी के अभी तुरंत तैयार कर लो। सारे के सारे क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक ना। चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया है कि बिजली के बल्ब का तंतु बना होता है। देखो बिजली का जो बल्ब होता है उसका तंतु किस चीज़ का बना होता है? नाइक्रोम का, कि स्टील का, कि टिन का या टंगस्टन का। तो ये क्वेश्चन बोर्ड के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये बोर्ड परीक्षा में अब की बार ये हाफ ईयरली एग्जाम में पूछा गया। जितना क्वेश्चन करवा रहा हूँ सब के सब हाफ ईयरली एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसको तैयार करके जाना। और ये क्वेश्चन कई बार बोर्ड के पेपर में पूछा जा चुका है कि जो बिजली का बल्ब होता है उसका तंतु फिलामेंट किस चीज़ का बना होता है, तो उसका तंतु बना होता है टंगस्टन का। किसका बना होता है? टंगस्टन का। एक बात मेरे को कमेंट बॉक्स में ये करके बताओ कि जो इलेक्ट्रिक हीटर होता है, हीटर, ठीक ना, विद्युत हीटर, तो विद्युत हीटर का जो तार बना होता है वो किस चीज़ का बना होता है? आप मेरे को कमेंट बॉक्स में भी छाप करके बताओ कि विद्युत हीटर का, इलेक्ट्रिक हीटर का जो तार बना होता है वो किस चीज़ का बना होता है, कमेंट बॉक्स में अभी छाप करके बताओ, ठीक ना। चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया है कि समतल दर्पण की फोकस दूरी होती है या समतल दर्पण की फोकस दूरी कितनी होती है, बताओ भाई। समतल दर्पण की फोकस दूरी शून्य होती है, अनंत होती है, या 25 सेंटीमीटर होती है, या माइनस पच्चीस सेंटीमीटर होती है। तो देखो प्यारे बच्चों, यहाँ पे आप सभी से ना कनकेव पूछा ना कन्वेक्स पूछा, आप सभी से पूछ दिया समतल दर्पण। तो समतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो होती है अनंत, इनफाइनाइट होती है। वो कितनी होती है? अनंत होती है या इनफाइनाइट होती है। आप सभी को ऑप्शन नंबर ब पे क्लिक करना है, ब वाले ऑप्शन को याद रखना है, ठीक ना। चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछ दिया कि मानव नेत्र के द्वारा वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। अब देखो ये पूछ रहा है कि जो ह्यूमन आई होता है, ह्यूमन आई से यानी जो नेत्र होता है, नेत्र का वस्तु, नेत्र में जब कोई भी वस्तु होती है, कोई भी पक्षी, मोर, कुछ भी होता है, कोई भी वस्तु होती है, उसका मतलब कि प्रतिबिंब छाया कहाँ पे बनता है, कार्निया पे कि आइरिस पे कि पुतली पर कि रेटिना पर। तो देखो इसको मैंने करवा रखा है, जब भी मैंने ह्यूमन आयु का वाला चैप्टर पढ़ाया था तो उसमें मैंने करवा रखा है कि देखो जो मानव नेत्र होता है उसमें जो वस्तु होती है तो वस्तु का प्रतिबिंब यानी कि छाया कहाँ बनता है, रेटिना पर बनता है। कहाँ बनता है, रेटिना पर। तो इस वाले ऑप्शन को याद रखना, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखना है, ठीक ना। चलो यहाँ पे अगला ये, ये खंड आ गया उपखंड, यानी कि इस खंड में आप सभी से केवल केवल केमिस्ट्री के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो सारे के सारे जितने भी क्वेश्चन बता रहा हूँ सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तैयार करके जरूर जाना। क्वेश्चन यहाँ पे ये बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व धात्विक है, यानी कि धात्विक यानी कि मेटल है। अब देखो मेटल यहाँ पे कहने का सेंस क्या है कि भाई मेटल का भी कुछ, अब देखो मेटल मतलब इसमें कुछ अलग ही क्वालिटी होनी चाहिए धातुओं में, मतलब हार्डनेस, टफनेस, मतलब कि मेलिएबिलिटी, कई सारे इसमें पदार्थ मतलब कि इसमें गुण पाए जाते हैं। इसमें ये बताना है कौन सा तत्व इसमें धात्विक है। देखो फास्फोरस है, लिथियम है, हीलियम है, सल्फर है। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले मैं आपसे बता रहा हूँ लिथियम के बारे में। तो लिथियम क्या है, एक मतलब कि मेटल है। आप बाकी लिथियम को छोड़ करके जितने भी यहाँ पे एलिमेंट दिए गए हैं सारे के सारे तत्व क्या है, मतलब कि नॉन मेटल है, यानी कि अधातु है। समझ गए कि नहीं। तो लिथियम यहाँ पे क्या हो जाएगा, मेटल हो जाएगा, याद रखना। चलो अगला क्वेश्चन अति इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखना। यूरेनियम, ये बोल रहा है कि यूरेनियम क्या है, क्षार धातु है, अधातु है, गैस है या रेडियो एक्टिव तत्व है। यहाँ पे बताना है यूरेनियम को हम यू से डिनोट करते हैं, कैपिटल यू से, इसका मात्रक होता है, यहाँ पे इसका साइनिंग होता है, बताने का, प्रूफ करने का, दिखाने का, शो करने का, ठीक ना। तो यहाँ पे ये बताना है कि यूरेनियम भाई कौन सी धातु है, कौन सा तत्व है। तो यूरेनियम यहाँ पे एक रेडियो एक्टिव तत्व है, रेडियो एक्टिव पदार्थ है। अब देखो यूरेनियम का हम इस्तेमाल कहाँ पे करते हैं, तो यूरेनियम का हम इस्तेमाल यहाँ पे करते हैं बम, पटाखे, गोली में इस, इसका इस्तेमाल, मतलब कि कोई भी मतलब कि पटाखे जैसा कोई भी मतलब कि पदार्थ बनाने के लिए हम करते हैं, ठीक ना। तो बम वगैरह बनाने में हम इस रेडियम, रेडियो एक्टिव पदार्थ का इस्तेमाल करते हैं, जहाँ पे हम यूरेनियम का इस्तेमाल करते हैं। समझ गए कि नहीं। चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया है कि सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन होता है। अब यहाँ पे देखो कि सल्फर डाइऑक्साइड यानी कि SO2 का जलीय विलयन भाई कितना होगा। अगर आप इसका एच टू से एच टू से क्रिया करा, करा, कराओगे तब जो विलयन हमें प्राप्त होगा वो अम्लीय होगा कि क्षारीय होगा कि उदासीन होगा कि उभयधर्मी होगा। तो प्यारे बच्चों मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि जो सल्फर डाइऑक्साइड होता है उसका जो जलीय विलयन होता है वो होता है अम्लीय, अम्लीय होता है। वो कैसा होता है, अम्लीय होता है, याद रखना। अब एक बात और आप सभी को याद रखना है कि जो भी अम्ल होते हैं उनका जो पीएच मान होता है वो कितना होता है, याद रखना, वो होता है सात से कम। क्या होता है, सात से कम होता है, ठीक ना। लेकिन अगर क्षारीय विलयन का पीएच मान पूछ देगा तो सात से अधिक और उदासीन विलयन का पीएच मान जीरो होता है। अब ये क्वेश्चन यहाँ पे जस्ट यहाँ पे पूछ भी दिया है ग्यारह नंबर क्वेश्चन कि क्षारीय विलयन का पीएच मान कितना होता है बताना है, क्षारीय विलयन का पीएच मान। अब देखो प्यारे बच्चों, अभी मैंने बताया जो क्षार होता है, क्षारीय विलयन होता है, उसका पीएच मान सात से अधिक होता है, ठीक ना, सात से क्या होता है, अधिक होता है। लेकिन अम्लीय विलयन के यहाँ अभी यहाँ पे सात से अधिक वाला ऑप्शन दो वाला सत्य हो जाएगा, अम्लीय विलयन का सात से कम हो जाएगा, ठीक ना, और उदासीन विलयन का पीएच मान कितना हो जाएगा, मतलब कि सात हो जाएगा, समझ गए। चलो अगला यहाँ पे क्वेश्चन यहाँ पे ये बोल दिया कि क्षारक के साथ हल्दी का रंग होता है। अब बताओ यहाँ पे कोई भी एसिड ले लो, अब एसिड के साथ अब जब आप किस हल्दी का रंग मिलाओगे, हल्दी का रंग, अब जब भी कोई भी क्षारक ले लो, एसिड ले लो, ठीक ना, अब एसिड के साथ जब हम हल्दी की क्रिया कराएंगे तो उसका कलर कैसा होगा, उसका कलर हो जाता है भूरा लाल टाइप का, ठीक ना, भूरा लाल, ठीक ना, कैसा, थोड़ा सा ब्राउन होगा और रेड होगा, थोड़ा सा ब्राउन होगा और रेड हो जाएगा। तो जब भी हम किसी भी क्षारक के साथ अगर हल्दी मिलाएंगे तो हमारे पास एक कलर बनता है, उसको हम बोलते हैं भूरा रेड, ठीक ना। चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये बोला गया है कि 25 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर जल का आयनिक गुणनफल कितना होता है। इसको याद रखना है ten to the power minus fourteen के बराबर होता है, यानी कि दस के पावर माइनस चौदह होता है। ऑप्शन नंबर बस सत्य हो जाएगा। चलो अगला यहाँ पे क्वेश्चन यहाँ पे बोल दिया उपखंड ग। देखो सारे के सारे क्वेश्चन ओ एम आर पे हल करना है। अभी ओ एम आर बताऊंगा, ओ एम आर पे कैसे मतलब कि आप सभी भरेंगे, इसको क्लिक करेंगे, ठीक ना, सब कुछ बताऊंगा, बस खाली आप पहले क्वेश्चन देख लो। अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि इसमें बायोलॉजी क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे उपखंड ग में। पित्त का निर्माण कहाँ पे होता है? तो देखो जब भी आपसे पूछेगा कि पित्त का निर्माण, इसमें से दो क्वेश्चन आपको बताने वाला हूँ कि जब भी आपसे पूछेगा कि पित्त का निर्माण मतलब पित्त कहाँ पे बनता है, ये बनता है यकृत में। कहाँ बनता है? यकृत में। लेकिन जब ये बोलेगा, ये पूछ देगा कि पित्त का स्टोर कहाँ पे होता है, स्टोर, पित्त का स्टोर कहाँ पे होता है बच्चों, तो होता है पित्ताशय में। कहाँ पे होता है? पित्ताशय में, ठीक ना। पित्त का स्टोर होगा पित्ताशय में, लेकिन पित्त बनेगा कहाँ? वो बनेगा यकृत में। याद रखना कि पित्त कहाँ पे बनेगा, पित्त का निर्माण कहाँ पे होगा, तो यकृत में होगा, लेकिन पित्त का स्टोर कहाँ पे होगा, वो होगा पित्ताशय में, ठीक ना। तो दोनों क्वेश्चन को ध्यान रखना। यहाँ पे बोल रहे हैं आप सभी से कि पित्त का निर्माण होता है तो होता है यकृत में, ठीक ना। चलो अगला यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछ दिया कि द्वार कोशिकाएं पाई जाती है। अब बताओ कि द्वार कोशिकाएं किस में पाई जाती है, जड़ में, रंध्र में, वात रंध्र में, या इनमें से सभी। तो देखो जो द्वार कोशिकाएं होती है, द्वार सेल्स होती है, वो पाई जाती है केवल न केवल रंध्रों में पाई जाती है। किस में पाई जाती है? केवल केवल रंध्रों में पाई जाती है, ठीक ना। चलो अगले यहाँ पे क्वेश्चन ये बोल रहा है कि प्रचलित रूप से ऊर्जा गृह कहलाता है। अब देखो मतलब कि हम इसे बोलते हैं house of energy. House of energy कहने के सेंस एनर्जी मतलब कि एनर्जी का भंडार किसे कहते हैं? तो उसे हम बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को बोलते हैं। तो माइटोकॉन्ड्रिया का एनर्जी हाउस बोला जाता है, एनर्जी फैक्ट्री के नाम से जानता है। द फैक्ट्री ऑफ एनर्जी को इसे हम बोलते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को हम क्या बोलते हैं? फैक्ट्री ऑफ एनर्जी, यानी कि ऊर्जा का ये क्या है, एक घर होता है, फैक्ट्री होता है, इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया। हम माइटोकॉन्ड्रिया को ही हम बोलते हैं क्या? ऊर्जा का घर बोलते हैं या ऊर्जा गृह बोलते हैं। समझ गए? चलो अगला क्वेश्चन अति इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको तैयार करना कि एक अणु ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण से कितने एटीपी अणु प्राप्त होते हैं? तो होते हैं अड़तीस एटीपी। कितने एटीपी? अड़तीस एटीपी। तो एक ग्लूकोज, अब बहुत सारे बच्चे अब ग्लूकोज का फार्मूला नहीं जानते होंगे, तो आप मेरे को कमेंट करके बताओ कि ग्लूकोज का केमिकल फार्मूला कितना होता है। आप मेरे को कमेंट करके बताना, छाप करके बताना कि भाई ग्लूकोज का फार्मूला क्या होता है, केमिकल फार्मूला यहाँ पे अभी कमेंट बॉक्स में छाप करके बताओ। अभी इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा अड़तीस एटीपी। समझ गए? चलो अगला यहाँ पे क्वेश्चन ये बोला गया है कि पादपों में जाइलम का कार्य होता है। अब पादप मतलब पौधे, अब पौधों में जो जाइलम होता है उसका कार्य कौन करता है? तो उसका काम होता है जल का संवहन। जब देखो, जब भी हम पेड़ के नीचे उसके जड़ों में या तलों में या पेड़ के नीचे हम निचले वाले सीते में जमीन पे जब भी पानी वगैरह डालते हैं, कुछ भी उसे भोज्य पदार्थ देते हैं जल के लिए, ठीक ना, पेड़ पौधे के लिए, तो पानी क्या होता है? पानी परासरण, परासरण की प्रोसेस के माध्यम से वो जल कहाँ पहुँच जाता है? पेड़ के हर एक पत्तियों तक, हर एक मतलब टहनियों तक पहुँच जाता है। अब उसका ही काम क्या होता है, ये जाइलम का काम होता है कि जो भी जल होता है, वाटर होता है, उसका संवहन करना, पेड़ के हर एक अंग तक पहुंचा देना उसका काम होता है। समझ गए? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बस सत्य हो जाएगा। चलो अगला यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा गया है कि अलैंगिक जनन मुकुलन के द्वारा होता है, किसमें होता है भाई? अमीबा में, कि यीस्ट में, कि लिस्मानिया में, कि प्लाज्मोडियम में? तो ये होता है यीस्ट में। ऑप्शन नंबर बस सत्य हो जाएगा, यीस्ट में होता है अलैंगिक द्वारा जनन। समझ गए? चलो अंतिम नंबर क्वेश्चन को समझते हैं। ये बोर्ड के पेपर में पूछा गया है कि केवल प्रोटीन के बने होते हैं। अब भाई बताओ कि केवल प्रोटीन के कौन से ऐसे तत्व हैं जो खाली बने होते हैं? प्रायोन्स, जीन्स, क्लोरोप्लास्ट या लाइसोसोम। तो देखो केवल प्रोटीन की अगर बात करेगा तो प्रोटीन के खाली बने होते हैं प्रायोन्स। क्या बने होते हैं? प्रायोन्स बने होते हैं, ठीक ना। तो ये ऑप्शन नंबर असत्य हो जाएगा। अब इसको याद रखना कि केवल प्रोटीन से खाली प्रायोन्स बने होते हैं, इसको आप सभी लोग याद रखना। चलो अब प्यारे बच्चों मैं आप सभी को ये बता दे रहा हूँ, सारे के सारे बहुविकल्पी मैंने तो बता दिया। अब आपको मैं ये बता दे रहा हूँ कि अब बोर्ड परीक्षा 2023 में अब जो भी आपका पेपर मिलेगा उसमें ओ एम आर सीट कैसे भरोगे। तो ओ एम आर सीट भरने का बेसिक तरीका यही फंडा होता है। देखो देखो सबसे पहले मैं कई बार बता चुका हूँ, ऐसा एक ओ एम आर सीट मिलेगा और ओ एम आर सीट में नंबरिंग रहेगा एक से लेकर के बीस तक, वन टू थ्री फोर ऐसे बीस तक क्वेश्चन रहेंगे और उसके चार ऑप्शन यहाँ पे दिए रहेंगे, ठीक ना, ए बी सी डी। जैसे मान लो कि पहला क्वेश्चन का ए नंबर ऑप्शन सत्य है तो क्या करो, इसको गोला कर दो आराम से। ब्लू या ब्लैक पेन का इस्तेमाल करना है आप सभी को, रेड पेन या और अदर किसी भी कलर का इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक ना, ऐसे आराम से गोला कर देना। जैसे मान लो दूसरा का सी नंबर ऑप्शन सही है, तो सी वाले का ऑप्शन क्या कर देना है, यहाँ पे गोला कर देना है। तो इस तरीके से आप सभी को वहाँ भी बताया जाएगा ओ एम आर पे हल करना, ओ एम आर सीट को भरना किस तरीके से अपना नाम। अगर आप ओ एम आर पे पूरा वीडियो चाहते हैं तो वीडियो भी मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, जाओगे सेक्शन में तो आपको पूरा पूरा वहाँ पे video A to Z O M R पे भी लेकर के मैं वीडियो समझा रखा है, ठीक ना। तो अगर आप उस वीडियो को नहीं देखें तो मैं रिकमेंड कर रहा कि आप मतलब कि वो वीडियो जरूर देखें और ओ एम आर सीट कैसे भरना है, क्या करना है, ओ एम आर सीट पे कौन कौन सी गलतियां नहीं करनी है, सारा का सारा डिटेल्स मैंने वहाँ पे बता रखा है, ठीक है, समझा रखा है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके साथ में सारा बेल आइकन प्रेस कर लो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।